हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त धनेश और आप देख रहे हैं krishak india krishak bharat। किसान साथियों, ये जो देख रहे हैं, मैं बतख के लिए छोटा सा एक कमरा बना रहा हूं सेट के पीछे में, क्योंकि बतख और मुर्गी एक साथ रखने में बहुत ज़्यादा जो है परेशानी हो रहा था, उसमें जो है बीमार पड़ रही थी मुर्गियां, इसलिए इनको अलग कर रहा हूँ। दोस्तों, इसके अलावा हमारे फार्म पे और क्या-क्या चीज़ है, क्या-क्या फसल लगा हुआ है, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाता चलूँगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और आप भी अगर मुर्गी पालन कर रहे हैं और जगह है आपके पास पर्याप्त मात्रा में, तो सब्जियों की फसल भी आप लगा सकते हैं, उससे भी आपको काफ़ी मुनाफा होता है। दोस्तों, अभी मेरे पास जो है बैगन और टमाटर निकल रहा है, इसके अलावा प्याज भी मैंने लगाया हुआ है और टमाटर है, फली है, मेथी, धनिया है, सारी चीज़ें हमारे फार्म पे है। मैं आप लोगों को एक एक करके सारी चीज़ें दिखाते चलूँगा। दोस्तों, ये जो पानी है वो तालाब में जा रहा है, छोटा सा तालाब नुमा बना हुआ है और इसमें जो है सिंघी और तेलपिया मछली डला हुआ है। कोई जो बड़ा मछली है वो तो नहीं डला है क्योंकि तालाब छोटा है और इसमें पर्याप्त मात्रा में मछली हमें मिल जाता है घर के लिए। और वैसे तो जो बेचने के लिए आपको बड़ा तालाब बनाना पड़ता है, तो ये अपने घर के लिए पर्याप्त मात्रा में मछली हमें मिल जाता है। दोस्तों, आगे चलते हैं, आगे मैं आप लोगों को हरी सब्जियों की जो फसल लगी हुई है वो दिखाऊंगा। और सबसे पहले जो है ये क्यारी अभी बन रही है। क्यारी में जो है देख सकते हैं अभी तैयारी है और इसमें जो मुर्गी का जो बीट है उसी को डाल करके उसका खाद जो है हम अपना फसल लगाते हैं। और क्यारी के बीच में आपको दिख रहा होगा नली नुमा बना हुआ है ऐसी ही मिट्टी का, तो उसमें पानी छोड़ने से दोनों तरफ पानी आपको मतलब आपके फसल को मिलेगा। दोस्तों, ये है प्याज की फसल, बहुत ही अच्छी जो है अभी हुई है। और प्याज अभी टाइम है इसको जो बड़ा होने में, इसका अभी छोटा-छोटा जो है प्याज बना हुआ है जड़ में। तो दोस्तों, ये प्याज देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा जो बीच-बीच में आप देख रहे हैं दो क्यारी के बीच में वो धनिया है और ये जो सफ़ेद सफ़ेद फूला हुआ है वो भी धनिया है। ये जो छोटा-छोटा बीज होता है वो वाला धनिया है, ठीक है, जिसको आप सब्जी में पीस करके डालते हैं वो वाला धनिया है। और पत्ता वाला धनिया दो क्यारी के बीच में है। दोस्तों, इसके अलावा हमारे पास फली है, ये फली देख सकते हैं आप, अभी छोटा है, इसको भी क्यारी बना करके लगाया हुआ है। बीच में टमाटर है और टमाटर अभी ये जो है फलने वाला है, स्टार्टिंग हो रहा है इसका फलना। और इसके बाद फिर फली है, क्योंकि फली वो जो बीच में आपने जो फली देखा वो फली जो है उसमें भिंडी लगा हुआ था, तो भिंडी अच्छा नहीं हुआ, उसमें बीज जो है अंकुरन नहीं आया, तो फिर इसलिए उसको उखाड़ करके हम लोगों ने फली का खेती कर दिया। और ये जो देख रहे हैं आप, आगे मैं आप लोगों को दिखाते चलता हूँ। ये जो काला काला पड़ गया है वो टमाटर है, लास्ट स्टेज में आ गया है। इसमें भी अभी घर के खाने के लिए टमाटर निकल जा रहा है। और इसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ मैं लाल भाजी। लाल भाजी को अलग अलग जगह में अलग अलग बोला जाता है हमारे देश में। तो ये हमारे क्षेत्र में लाल भाजी बोला जाता है और आपके क्षेत्र में क्या बोलते हैं तो। और इसके बाद ये है लहसुन। लहसुन भी अब इसका रेडी होने वाला है। लहसुन कम से कम पंद्रह बीस दिन में हो जाएगा। लहसुन के बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा दोस्तों, ये ये टमाटर वही है जो लास्ट स्टेज में आ गया है। फिर भी अभी हल्का फुल्का घर के लिए निकल रहा है, दो चार किलो निकल जाता है। और पौधा भी मर चुका है लगभग, फिर भी अभी उसका जो है इसको उखाड़ेंगे नहीं, क्योंकि अभी इसके ऑप्शन में जो एक और टमाटर का है फसल वो अभी स्टार्ट हो जाएगा, तब इसको उखाड़ेंगे। दोस्तों इसके बाद यह है बैगन। बैगन की खेती किए हैं। बैगन बहुत ही अच्छा फल रहा है अभी और इसको हम लोग सेल भी कर रहे हैं, यहीं से आकर के ले जाते हैं क्योंकि ताज़ा ताज़ा मिलता है। और हमारे आसपास में जो है खेती, sabji ki kheti बहुत ही कम होती है, तो यहीं से आकर के ले जाते हैं। और कभी-कभी मार्केट भी ले जाना पड़ता है, बहुत ज़्यादा हो गया तो। और वैसे हमारे क्षेत्र में ज़्यादा धान की खेती किया जाता है। धान रबी फसल में किया जाता है और खरीफ फसल दोनों में किया जाता है। तो अभी वर्तमान में रबी फसल में भी बहुत ज़्यादा धान लगा हुआ है, तो इसलिए सब्जी की डिमांड ज़्यादा रहती है हमारे क्षेत्र में। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ धान की फसल। दोस्तों धान जो है अभी लग चुका है, कम से कम पाँच पाँच इंच का पौधा हो चुका है धान का। और ये बहुत ज़्यादा टाइम लगता है गर्मियों में, बहुत ही ज़्यादा पानी, इससे ज़्यादा पानी कोई भी फसल को नहीं लगता है। और इसलिए गवर्नमेंट जो है कई बार इसको रबी फसल में लगाने के लिए मना भी करती है, लेकिन किसान जो है इसको ज़्यादा करना पसंद करते हैं क्योंकि रेट भी अच्छा है धान का। दोस्तों ये देख सकते हैं आम इस साल बहुत ही अच्छा इसमें मोर लगा हुआ है। उम्मीद है फल भी अच्छी तरह से आएगा, मौसम अगर अच्छा रहा तो। तो ठीक है दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। और poultryfarming से संबंधित जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो ठीक है, मिलते हैं फिर अगली video में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।